नमस्कार दोस्तों, दिसंबर में किए गए सर्वे में 69% अभिभावक इस पक्ष में थे कि अप्रैल 2021 से स्कूल दोबारा खोल देने चाहिए। आपको इस वीडियो में बताएंगे कि सरकार ने 50 लाख हेल्थ वर्कर्स को कोविडशील्ड और कोविड वैक्सीन के वैक्सीनेशन का लक्ष्य निर्धारित किया है और कोरोना के भी नए मामले 10 से 15% जो है उसमें गिरावट देखी जा रही है। दोस्तों, सर्वे में 24 राज्यों के 16,000 लोगों ने अपनी राय दी, जिसमें बताया कि स्कूल खुलने चाहिए या फिर नहीं। 32% ने कहा है कि जुलाई से स्कूल खोलना सुरक्षित रहेगा। 9वीं से 12वीं तक के स्कूल खुलने के बाद भी लोगों का जो है वो भरोसा बढ़ा है। कहीं ना कहीं लोगों को लगता है कि भैया अब हमें अपने बच्चों को स्कूल भेज देना चाहिए। इस वीडियो में आप अपनी प्रतिक्रियाएं जो हैं, जो भी आपकी राय सजेशंस हैं, वो मेरे लिए कमेंट सेक्शन में जरूर छोड़ देना। कोरोना के भी नए मामले 10 से फीसदी गिरावट आई है। कोरोना के लगातार घटते मामलों और वैक्सीनेशन को लेकर बढ़ते विश्वास का ही ये नतीजा है कि लोकल सर्विस में 60% माता-पिता अब एक सर्वे का आकलन करते हुए कहते हैं कि बच्चों को अगले महीने से स्कूल भेज देना चाहिए और स्कूलों को खोल देना चाहिए। हालांकि 32% पेरेंट्स अब भी ऐसे हैं जिनके मन में शंका है, जिन्हें लगता है कि अभी नहीं भाई रुक जाओ, स्कूल जो है वो जून जुलाई से खोलने चाहिए। लेकिन लोकल सर्कल के 24 राज्यों ने 294 जिले जो है इसमें शामिल हुए, जिसमें लगभग 16,000 प्रतिभागियों ने अपनी प्रतिक्रियाएं दी और उस प्रतिक्रियाओं के आधार पर ये निष्कर्ष निकला है कि 69% जो पेरेंट्स हैं वो इस पक्ष में हैं कि अप्रैल 2021 से स्कूल दोबारा खोल देने चाहिए। साथ ही साथ आपको ये भी बता दें कि 50 लाख हेल्थ वर्कर्स को कोविडशील्ड और कोविड वैक्सीन के वैक्सीनेशन का लक्ष्य निर्धारित किया गया है और कोरोना के भी नए मामले 10 से 15% तक उनमें गिरावट आनी शुरू हो गई है। भारत में कोरोना के 75% मामले जो है, जो केवल दो राज्य केरल और महाराष्ट्र जो है इस वक्त सबसे ज्यादा इन्हीं में देखे जा रहे हैं। अगर बात करें उत्तर प्रदेश की, तो उत्तर प्रदेश के अंदर 9वीं से 12वीं तक के स्कूल जो है आज से खोल दिए गए हैं। प्रदेश के सभी बोर्ड के समृद्ध स्कूलों को 9वीं से 12वीं तक की कक्षाओं को आज मंगलवार से पूरी क्षमता के साथ खोल दिया गया। हालांकि विद्यालय चाहे तो ऑनलाइन क्लासेस का विकल्प खोला रख सकता है। कोविड-19 महामारी के चलते मार्च से स्कूल बंद थे और अक्टूबर में 50% जो है उपस्थिति के साथ कक्षाएं चला दी गई थी। उप मुख्यमंत्री दिनेश शर्मा जी ने केंद्र व प्रदेश सरकार की ओर से जारी कोरोना गाइडलाइंस के अनुसार माध्यमिक विद्यालयों को पूरी क्षमता के साथ संचालित करने के निर्देश दे दिए और कहा है कि विद्यार्थियों के लिए sanitizer, hand wash, mask, thermal scanning की व्यवस्था प्रत्येक स्कूल में करनी बेहद अनिवार्य जो है वो होगी।
फिर भी दोस्तों जो अभिभावक हैं वो अभी भी दुविधा में हैं कि बच्चों को स्कूल भेजना है या नहीं भेजना। शासन के निर्देश अनुसार छठी से 8वीं तक के स्कूल 10 फरवरी से खुल रहे हैं, लेकिन बच्चों को स्कूल भेजने को लेकर अभिभावकों की असमंजस की स्थिति अभी भी बनी हुई है। स्कूल आने के दौरान बच्चों को सहमति पत्र भी लाना है, जिसको लेकर अभिभावकों का कहना है कि कोरोना के संक्रमण के बचाव की जिम्मेदारी स्कूल उठाएगा क्या। वहीं दूसरी ओर सीबीएसई और आईसीएसई से जुड़े स्कूलों का निर्णय है कि अभी हम तो कंफ्यूज है भाई, हम नहीं निर्णय ले पा रहे हैं कि छोटे बच्चों को स्कूल में बुलाएं या नहीं बुलाएं। शहर के अधिकांश विद्यालयों के प्राचार्य जो हैं वो प्राथमिकता में 10वीं और 12वीं की बोर्ड परीक्षाओं को तो बुलाने के लिए तैयार हैं। स्कूल प्रबंधन का मानना है कि बोर्ड परीक्षाओं से पहले छोटे बच्चों को स्कूल बुलाया गया और कोई बच्चा अगर मान लो संक्रमित हो गया तो प्री बोर्ड की परीक्षाएं, बोर्ड की परीक्षाओं पर एक बड़ा संकट जो है वो साबित हो जाएगा। ऐसे स्कूलों में अपनी बात जो रखी है इसको लेकर आप लोग जरूर बताइए कि अभिभावक, शिक्षक और एक बच्चे के तौर पर आपकी क्या राय है। साथ ही साथ दोस्तों सहमति पत्र को लेकर भी सवाल उठाए जा रहे हैं। स्कूल और प्रशासन द्वारा अभिभावकों की जो मांगे हैं वो सहमति पत्र के रूप में लाकर आपत्ति दर्ज कराई गई है। अभिभावकों का कहना है कि जब सारी जिम्मेदारी उनकी है तो बच्चों को स्कूल क्यों बुलाया जा रहा है। इससे पहले 9 से 12वीं तक के अभिभावकों से भी सहमति पत्र लिया गया। सहमति पत्र में लिखवाया जा रहा है कि आप अपने बच्चे को स्कूल भेज रहे हैं और अगर इस दौरान संक्रमण हो जाता है तो इसे आइसोलेशन में भेजा जाएगा। इससे स्कूल प्रबंधन की कोई भी जिम्मेदारी नहीं होगी। साथ ही साथ ऐसे बहुत सारे अभिभावक हैं जिनका कहना है कि भाई हम अपने बच्चों की जिंदगी के साथ खतरा नहीं मोल ले सकते। स्कूल खोलने को कुछ लोगों ने बहुत ही स्वागत का फैसला बताया। तो अपनी प्रतिक्रिया अपने कमेंट जरूर कमेंट सेक्शन में छोड़े कि आप किस राज्य से हैं, आपके राज्य में स्कूल खोलने की स्थिति क्या है और क्या सोच आप रखते हैं। बेहद महत्वपूर्ण है आप लोगों के सुझाव, सजेशंस और स्कूल खोलने को लेकर टीचिंग जगत से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन, कोई भी कमेंट है तो आप फटाक से इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में मेरे लिए छोड़ दीजिए। वीडियो कैसी लगी मुझे जरूर बताना। वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ ही साथ do press the notification bell, तभी मेरी सारी लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगी। Thank you so much friend, thank you so much for coming to my channel.